हेलो दोस्तों, तो हम बात करने वाले हैं July Study Timetable, यानी कि summer vacation ख़त्म हो चुके हैं और अब आपका क्या timetable होना चाहिए summer vacation के बाद, क्योंकि आपके वेकेशंस में जो भी आपका timetable था अब वो सब चेंज होने वाला है और वो क्या चेंजेस होंगे के बारे में हम बात करेंगे। स्टार्ट करते हैं मॉर्निंग से। तो मॉर्निंग में आपको सिक्स थर्टी पर उठ जाना है एट आवर्स की स्लीप लेने के बाद, ठीक है। साढ़े छः पे उठ जाएंगे और उठने के बाद आपको ब्रश वगैरह शावर वगैरह करके ब्रेकफास्ट लेना है और स्कूल के लिए रेडी होना है। एट ए एम पर आपका स्कूल होता है मोस्टली, ठीक है। तो आपके पास वन एंड हाफ आवर का टाइम है, इसमें आपको सब कर लेना है। उसके बाद स्कूल टाइम है एट टू टू थर्टी, ये आपका स्कूल टाइम रहेगा। नॉर्मली स्कूल टाइम यही होता है। टू थर्टी पर जब घर आओगे तो आपका लंच ब्रेक होगा टू थर्टी से फोर पी एम तक। अब इसी में ही लंच करो, इसी में ही रेस्ट करो और इसमें आपको जो काम करना है, फ़ोन यूज़ करना है, जो भी चेक करना है इसमें चेक कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट फोर टू फाइव ये आपका ट्यूशन टाइम है, ठीक है। ट्यूशन नहीं लगाइए, ट्यूशन ज़रूर लगा लो, काफ़ी हेल्प करती है। खासकर मैथ्स और साइंस की लगा सकते हो, इंग्लिश वीक है तो इंग्लिश की भी लगा सकते हो, बट मेरी राय में मैथ्स और साइंस में दो, दोनों में से एक तो ज़रूर लगाओ, ठीक है। या फिर अगर ट्यूशन नहीं लगा सकते तो सेल्फ स्टडी कर लो, यूट्यूब से पढ़ लो, लेकिन ये आपको पढ़ना ज़रूर है, सेल्फ स्टडी ज़रूर करनी है। उसके बाद है फाइव टू सेवन, ये आपकी सिटिंग नंबर वन है। इस टाइम पर आपको कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना है, अपना होमवर्क कंप्लीट करना है जो भी स्कूल का है। स्कूल स्टार्ट हो चुके हैं, कुछ ना कुछ आपको होमवर्क भी मिलेगा, टेस्ट भी स्टार्ट होंगे, तो इस टाइम पर आपको वो दो घंटे में वो पढ़ना है। कुछ भी पढ़ सकते हो, मैथ्स हो, साइंस हो, इनमें से कुछ भी पढ़ सकते हो। उसके बाद है नेक्स्ट सेवन टू एट, ये आपका रेस्ट टाइम है। आप चाहो तो इवनिंग टाइम है, थोड़ा बहुत बाहर जा सकते हो या फिर घर में अपना फ़ोन यूज़ कर सकते हो, फैमिली से बात कर सकते हो, फिर अदर वर्क रेस्ट करना है तो आराम से घर में आप मज़े कर सकते हो। Then उसके बाद eight to nine thirty dinner time है, डिनर कर सकते हो और उसके बाद टीवी वगैरह फ़ोन वगैरह यूज़ कर सकते हो, क्योंकि आपने स्टडी कर ली है, डिनर करा है, थोड़ी देर आराम करो। Then sitting number two start होता है, ये है आपका nine thirty to ten thirty. इस टाइम पे आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि आप कोई ऐसा सब्जेक्ट पढ़ो जो आपको मज़ा आता है जिसको पढ़ने में, वो कुछ भी हो सकता है, साइंस या मैथ्स, इंग्लिश, हिंदी, एसएसटी, कुछ भी हो सकता है। एक घंटा आपके मज़े के लिए है, लेकिन पढ़ाई करनी है वो सब्जेक्ट जो जिसमें आपको मज़ा आता है, जो आपका फेवरेट सब्जेक्ट है। सिटिंग नंबर थ्री है और जो कि ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो कर सकते हो। Ten to thirty to eleven thirty जो है हिंदी और इंग्लिश के लिए, ये ऑप्शनल है। अगर आपको नींद आ रही है तो सो जाओ, और अगर नहीं आ रही है तो हिंदी इंग्लिश ज़रूर पढ़ना, कोई भी स्टोरी पढ़ सकते हो, कोई भी ग्रामर पढ़ सकते हो, स्कूल का होमवर्क कंप्लीट कर सकते हो। ये आपके लिए ऑप्शनल है, इस टाइम आपको करना है। अगर नींद आ रही है सो जाओ, नहीं आ रही तो इलेवन थर्टी पर आपको सो जाना है और सोने के बाद आपको सिक्स थर्टी पे वापस उठना है और आपकी ये पूरा रूटीन रहेगा जिसमें आपको स्टडी भी करनी है, स्कूल भी जाना है, बाकी सब काम भी हो जाएंगे। तो ये थी आज की वीडियो, होप आपको समझ आई होगी। समझ में आई तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल सब्सक्राइब भी करना। अगर आपको इसके बारे में और जानना है तो आप ये वीडियोस देख सकते हो, आपको बहुत हेल्प करेंगी। तो मिलता है आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए all the best, thanks for the watching and peace.